नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम टीवी के शो शख्सियत में, जिसमें हर बार हम एक शख्सियत से आपको रूबरू कराते हैं। पिछले एपिसोड में हमने बात की थी बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी से। इस बार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है औद्योगिक विकास राज्य मंत्री Dharmveer Prajapati जी, जिनसे आज हम उनकी जर्नी पर बात करते हैं। तो आइए रुख करते हैं Dharmveer Prajapati जी की ओर। सर, आपका हमारे इस शो शख्सियत में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद आपका।
सर, हम लोग हमारे शख्सियत में हमेशा एक शख्सियत से रूबरू कराते हैं, उनकी जर्नी पे बात कराते हैं, ताकि लोग थोड़े से इंस्पायर भी हो पाएँ कि किस तरीके से कितना स्ट्रगल करके आज तक आप यहाँ तक पहुँचे हैं। तो एक बहुत ही अच्छी जर्नी के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम आपके पारिवारिक परिवेश के बारे में जानना चाहेंगे कि किस तरीके का आपका पारिवारिक जो आपका जो पारिवारिक माहौल था, पारिवारिक परिवेश वो किस तरीके का था, वो आप हमारे व्यूअर्स को बताएं।
देखिए, हमारा कोई भी परिवार में देखें या परिवार के बैकग्राउंड में अगर कहीं जाएं दूर तक, कोई भी रिलेशन में राजनीतिक व्यक्ति नहीं था। बचपन में चलते रहे, लेकिन बचपन से एक भावना थी कि समाज सेवा कैसे की जाए, ये बचपन से ही मेरे मन में धारणा थी। और ये धारणा धीरे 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 जैसे हम बड़े होते गए और बढ़ती गई और इतनी बढ़ी कि हमें यहाँ तक ले आई। मन में बस यही रहता था कि जब हम कहीं भी देखते थे, अखबार में पढ़ते थे या कहीं भी टीवी चैनल पर देखते थे, जैसे कहीं भी कोई असहाय व्यक्ति और इसकी मदद नहीं हो पाती थी, तो मन में लगता था कि इसकी मदद होनी चाहिए। तो बस धीरे धीरे में यही मन में लालसा लगी रही और धीरे धीरे वो रास्ता हमारा यहाँ तक पहुँच गया।
तो बहुत ही अच्छी बात है। फिलहाल अब हम थोड़ा सा आपकी शिक्षा के बारे में जानना चाहेंगे कि क्या शिक्षा रही आपकी, उस टाइम आपका शिक्षा का माहौल कैसा था, क्या दिक्कतें उस टाइम हुआ करती थी जो अब जो अब के जो शिक्षा का क्षेत्र है उसमें अब नहीं होती हैं, और क्या पहले सही था और अब नहीं है।
देखिए, उस समय संसाधनों की विशेष कमी थी। हम जब पढ़ते थे तो ग्रामीण क्षेत्र में प्राइमरी तक स्कूल हमारे गांव में था। उसके बाद में जूनियर स्कूल हमारे यहाँ से करीब दस किलोमीटर दूर था और इंटर कॉलेज बहुत दूर थे। तो प्राइमरी अपने गांव से पढ़ने के बाद जूनियर में हम लोगों को उस समय साइकिल भी नहीं थी, तो हम लोग गांव के सभी बच्चे पैदल पढ़ने जाते थे दस किलोमीटर। सुबह निकलते थे एक घंटे पहले, डेढ़ घंटे पहले स्कूल के समय पहुंचना होता था। छुट्टी के बाद एक डेढ़ घंटे में पहुंचना होता था घर। कभी-कभी जब सर्दियों में दिन छोटे होते थे तो देर शाम हो जाती थी तो घर वाले परेशान होते थे, बच्चों के कुछ परिवार के जन पहुँच जाते थे रास्ते में देखने कि हमारे बच्चे आज कहाँ रह गए। जैसे स्कूल में कोई एक्स्ट्रा घंटा लगा तो लेट हो गए, तो ऐसा ऐसी व्यवस्थाएँ और बिजली नहीं थी, कोई व्यवस्था नहीं थी। और जब गर्मियों के समय में आंधी तूफान आते थे तो चारपाई रख कर के और उस पर चद्दर डाल करके तब पढ़ते थे, उनके बीच में बैठ करके। और रात में अगर हमें पढ़ना होता था तो मिट्टी के तेल का दिया जला करके रात में पढ़ाई करते थे। संसाधनों की कमी की बहुत अभाव था, लेकिन अब आज के समय में पूरे उत्तर प्रदेश में बिजली की व्यवस्था है, संसाधनों की व्यवस्था है, मोटरसाइकिलें हैं, साइकिलें हैं, घर में सारी व्यवस्था है। स्कूल हमारे बहुत नज़दीक नज़दीक स्कूल बने हैं। उस समय संसाधन की कमी विशेष कमी थी और उस संसाधनों में अब जूनियर हाई स्कूल में हम गए तो उसके बाद में छठवीं क्लास में, पाँचवीं क्लास के बाद में छठवीं क्लास से ए बी सी डी सिखाई जाती थी। और हमारे जब हम एडमिशन हुआ उसी समय हमारे इंग्लिश के टीचर ट्रांसफ़र हो गया और दो साल कोई टीचर ही नहीं आई, तो हमारी तो इंग्लिश ही कमज़ोर रह गई, वहाँ पढ़ ही नहीं पाए। <laughs> जो जहाँ ए बी सी डी सीखनी थी तो वो उसमें जो है कृषि मंत्री, वो कृषि जो है कृषि के जो अध्यापक थे वो हमें पढ़ाते थे इंग्लिश, और जो जैसी आती थी तो वो पढ़ाते थे। उस समय बहुत बड़े संसाधनों की कमी में हम लोग पढ़े और चलते चले गए।
अच्छा, आपने अभी तक जितने भी जो पढ़ाई के बारे में जो भी बात की, संसाधनों की बात की, आज के दौर के जो बच्चे हैं, जो शिक्षा, जो छात्र छात्राएं हैं, वो कहते हैं कि पुराना टाइम में क्या मतलब था, बड़े आराम से सबने सब कुछ कर लिया और इस टाइम पे तो ज़्यादा टफ है, ऐसा बोलते हैं। तो क्या आपको भी लगता है कि इस तरीके की चीज़ें हैं कि पुराना दौर बड़ा आसान था और इस दौर की जो पढ़ाई है वो ज़्यादा कठिन है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। पहले संसाधनों की विशेष कमी थी, इस समय संसाधनों की कोई कमी नहीं है। हमारी जैसे जैसे देश प्रग-, देश ने प्रगति की और संसाधनों की व्यवस्था होती चली गई, उस समय कोई बच्चा, आज का कोई बच्चा दस किलोमीटर पैदल नहीं जा सकता, और हम लोग दस किलोमीटर जाते थे और दस किलोमीटर आते थे। आज की व्यवस्थाओं में और उस समय की व्यवस्था में बहुत ज़मीन आसमान का अंतर है। हाँ, लेकिन उस समय जब पढ़ाई होती थी, चाहे प्राइमरी हो और चाहे जूनियर हो, उसमें पढ़ाई का स्तर जो है बहुत अच्छा था। उस समय जूनियर हाई स्कूल का परीक्षा भी हमारा जो है बोर्ड का होता था। हमने जूनियर हाई स्कूल की आठवीं की परीक्षा बोर्ड की दी थी और उसके बाद फिर हाई स्कूल की। अब, अब, अब क्या है कि अब हाई स्कूल का बोर्ड का है, आठवीं का तो कोई बोर्ड का है ही नहीं जूनियर का।
तो बहुत अंतर है इस समय में। और बच्चे इस समय बड़ी आसानी से संसाधन हैं, सुविधाएँ हैं, कहीं आना जाना नहीं है। हम लोगों का तो डेढ़ घंटा जाना, डेढ़ घंटा आना, तीन घंटे समय बर्बाद होते थे। बच्चा आज के समय में अपने घर में उन संसाधनों में रह कर के नज़दीक स्कूल हैं या व्हीकल हैं, व्यवस्था है सारी, तो बच्चे अपना समय का सदुपयोग कर सकते हैं।
अच्छा, आपने अभी हम लोग पढ़ाई के विषय में बहुत सारी हमने बातें कर ली कि उस टाइम पे बड़े संसाधनों की कमी के चलते बहुत सारी अ, दिक्कतें हुआ करती थी। फ़िलहाल अब हम आपके कुछ इंटरेस्ट के बारे में जानना चाहेंगे कि जो पढ़ाई के साथ-साथ जैसे एक कुछ ख़ास एक इंटरेस्ट हमेशा एक हर बच्चे में होता है, हर लोग में होता है, वो कौन से ख़ास इंटरेस्ट रहे हैं आपके पढ़ाई के अलावा कि वो आपको करना बहुत ज़्यादा पसंद था और उसमें आपने इनाम भी कहीं जीते होंगे?
देखिए, उस समय जब हम लोग पढ़ने जाते थे तो उस समय वही कबड्डी और वही खेलकूद बच्चों के होते थे और हम लोग करते थे। आते में नहर के किनारे हमें आठ किलोमीटर चलना नौ किलोमीटर चलना होता था नहर के किनारे किनारे। तो जब पानी सूख जाता था तो उसी में कभी कभी बच्चों का मन बनता था तो कबड्डी खेलने लग जाते थे। और वो कबड्डी खेलते खेलते ही धीरे धीरे गाँव में पहुँचते थे। उसके बाद में एक शौक़ मुझे बचपन से है, धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति था मैं। मेरे जो है धार्मिक शास्त्रों का अध्ययन करना और धार्मिक किताबें पढ़ना बहुत अच्छा लगता था। और उससे हमने ये सीखा कि असहाय व्यक्तियों की अगर सेवा की जाए तो वो भी एक पूजा से कम नहीं है। तो ये भी एक मन में विचार बचपन से ही बैठ गया था कि जहाँ जिसकी कोई ना सुनता हो उसकी हम लोग जहाँ जैसे हो मदद की जाए। और उसी रास्ते से चल कर के सामाजिक स्तर पे पहुँचे, सामाजिक से राजनीतिक स्तर पे मंजिल पहुँच गई।
मतलब शुरू से ही आपका खेल-कूद में दिलचस्पी थोड़ी कम ही थी और हमेशा से आप समाज सेवा के प्रति ज़्यादा जागरूक थे, ज़्यादा रुचि रही है, तो उसी में ही आपने हमेशा अपना अ, कदम बढ़ाया है।
ज़्यादा ज़्यादा रुचि रही है। जी।
सर और बहुत अच्छी बात है, ये तो एक अ, उसके बाद सर जैसे ही आपकी जब पढ़ाई पूरी हुई, तो आप अपने पैरों पे कब खड़े हुए? मतलब ये है कि आपकी पढ़ाई के बाद आपका पहला जॉब क्या रहा? कौन-सा जॉब था जो सबसे पहले आपने किया?
देखिए, बचपन में उस समय शादियाँ भी जल्दी हो जाती थी, तो माँ बाप ने पढ़ाई करते करते शादी कर दी। शादी के बाद हमारे पिताजी एक बहुत सामान्य परिवार से निकल कर के आता हूँ। पिताजी हमारे एक बहुत बड़े थोक की परचून की दुकान करते थे। उनका हम पढ़ते के समय समय साथ साथ हम उनका सहयोग भी करते थे। जैसे पढ़ने के बाद में दुकान पर बैठ गए चलना, और सर इतवार की छुट्टी रहती थी तो मार्केट जा कर के सामान लाना साइकिल से, ये सब व्यवस्थाएँ करते हुए और उसके बाद हम धीरे ऐसे ही आगे बढ़े। और ये मन में धार्मिक प्रवृत्ति के तो हमारे पिताजी भी थे।
तो ऐसे ही ये रास्ता हमने धीरे धीरे और परिस्थितियाँ भी हमने झेली। परिस्थितियाँ भी झेली कि जैसे बाबा हमारे फिरोजाबाद रहते थे, वो सर्विस करते थे, फिर रिटायर हो गए तो उसके बाद वो गांव पहुंच गए। हम भी गांव में पले बड़े हैं। गांव में ही शादी के बाद में फिर जिम्मेदारी संभाली और अपना दुकान संभालते रहे। दुकान संभालते संभालते सामाजिक जैसे जैसे रुचि बढ़ी तो सामाजिक संगठनों में रुचि बढ़ी और सामाजिक संगठनों में जुड़ गए और कई साल सामाजिक संगठनों में हमने काम किया।
सर, आपको जैसे आप हमेशा शुरू से ही, जब से हम आपसे बात कर रहे हैं, आप तब से यही बोल रहे हैं कि सामाजिक संगठनों में और समाज सेवा करने में हमेशा आपका दौर रहा है। अगर हम बेसिकली राजनीति की बात करते हैं तो राजनीति में आने का शौक आपको कब हुआ और क्यों हुआ?
राजनीति में जैसे जैसे हमने सामाजिक स्तर में सामाजिक संगठनों में काम किया और लोगों की समस्याएं सामने आने लगी। समस्याएं सामने आने लगी तो जब लोग जो हमसे जुड़े हैं और उनकी समस्या का समाधान, क्योंकि सेवा का भाव मन में था बचपन से, तो समाधान करना भी ज़रूरी था। समाधान करना ज़रूरी था तो फिर मन में आया कि इसके साथ साथ राजनीतिक भी संगठन में जाना विशेष ज़रूरी है। फिर विचार किया, कई दिन हमने विचार किया क्या होना चाहिए। फिर मन में एक विचार आया कि भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्र हित की विचारधारा को लेकर के काम करती है, तो बस मन में आया कि इस पार्टी में जुड़ा जाए। और राजनीतिक हमने शुरुआत भारतीय जनता पार्टी से की और उसमें पार्टी में जुड़ गए और धीरे धीरे फिर चलते चले गए।
सर, आपने आरएसएस में एक स्वयंसेवक के रूप में कई समाज कार्य भी किए हैं, तो वो कौन-कौन से कार्य रहे हैं और कितने वर्षों तक आपने वो कार्य किया है?
देखिए, समाज हित और राष्ट्र हित, ये हमारे राष्ट्रीय स्वयंसेवक की मुख्य विचारधारा है और ये हमारे विचारधारा मन में बचपन से थी और बचपन से ही हम इस विचारधारा से जुड़े रहे। और उसी का कारण भी था कि हम हमारे मन में आज तक भी समाज और राष्ट्र सेवा का भाव मन में है। और एक मन में और था कि राजनीति में क्षेत्रीय दलों के आने के बाद क्षेत्रीय दलों ने राजनीति का औद्योगिकीकरण कर दिया था। तो मन में ये था कि अगर इसी तरह से राजनीति क्षेत्रीय दलों के माध्यम से अगर उद्योग के क्षेत्र में चली गई, उनके हाथों में चली गई, तो शायद जो है अच्छे लोगों का राजनीति में आना और अच्छे लोगों के अगर राजनीति में न होने के कारण जो समाज सेवा का भाव था वो मन में कहीं ना कहीं छूट जाता, ये मन में भी थी। और सोचा कि अच्छे विचारधारा के साथ आ, काम करेंगे, अच्छे विचारधारा के साथ चलेंगे तो एक आने वाली पीढ़ी के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बनेंगे कि व्यक्ति अच्छी विचारधारा का भी और सच्चे मन का व्यक्ति भी राजनीति कर सकता है। ये एक प्रैक्टिकल हम आने वाली पीढ़ी को दें और भगवान की कृपा से कामयाब हैं।
जी, तो आरएसएस में आपका यही मोटिव रहा है और कितने वर्षों तक रहा सर?
ये बचपन से लेकर के करीब बीस साल तक रहा है।
बाकी सर, आपको 2019 में माटी कला बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया। उस अध्यक्ष में मतलब ये भी कहा जाता है कि वो अद-, जो माटी कला बोर्ड बनाया गया वो आप ही के टाइम पे पहली बार बना, तो उसमें क्या चीज़, क्या चैलेंजेस रहे आपके लिए? क्योंकि पहली बार एक माटी कला, एक नया बोर्ड का संगठन किया गया था, एक पहली बार बनाया गया था, तो उसमें आपको क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े थे?
देखिए, क्योंकि मैं उस समाज से आता हूँ, जनवरी में पदभार लिया पंद्रह जनवरी को, उसके बाद फरवरी में कोरोना आ गया। लेकिन कोरोना की व्यवस्थाओं को देखते हुए हमने उनके उस माटी कला बोर्ड के माध्यम से सरकार हमारे साथ खड़ी थी, तो मन में सेवा का भाव होने के कारण हमने सोचा कि माटी कला से जुड़े परिवारों को जो सुविधाएँ हम दे सकते हैं वो सुविधाएँ सरकार अगर साथ है तो हम दें। और हमने सभी जनपदों में कोरोना के काल में भी जा जा करके जिला प्रशासन के साथ उनके मिट्टी के पट्टों की व्यवस्था, उनके संसाधनों की व्यवस्था, क्या उनकी आवश्यकताएं हैं, ये सब जाना और जानने के बाद में माननीय मुख्यमंत्री के साथ बैठ के चर्चा की और उनको टूल किट्स की भी एक योजना हम लेकर के आए कि टूल किट्स उनको दी जाए। दूसरा एक योजना हम लेकर के आए उनके प्रशिक्षण की कि तीन दिवसीय प्रशिक्षण, सात दिवसीय प्रशिक्षण, पंद्रह दिवसीय प्रशिक्षण, और उनका उत्साहवर्धन करने के लिए हम एक पुरस्कार योजना भी लेके आए, प्रदेश स्तरीय पुरस्कार योजना, एक कमिश्नरी स्तर की पुरस्कार योजना, जिससे उनका जो है आत्मबल बढ़े। उन जिस किसी को पुरस्कार मिले उसको लगेगा कि मेरा एक मुझे एक बहुत बड़ा सम्मान मिला है। तो उत्साहवर्धन के लिए उनको आगे बढ़ाया और जिला प्रशासन के साथ बैठ कर के और आम जन के साथ बैठ कर के और हमने प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से आम जन को ये बताने का प्रयास किया कि मिट्टी के बर्तनों का उपयोग करने से तमाम ऐसी बीमारियाँ हैं जो उनसे हम छुटकारा पा सकते हैं। ये आम जन को बताया और जिला प्रशासन के लोगों को बताया, उनसे आग्रह किया, उनसे कहा कि सभी भाई अपने विभागों में माने कैबिनेट के मंत्रियों के साथ मिलना, पत्र लिखना और कि अपने विभागों में मिट्टी के कुल्हड़ों का प्रचलन हो, प्लास्टिक पे बैन हो, ये सब व्यवस्थाएं चली और इसके तहत धीरे धीरे, और मैं समझता हूँ कि इसका प्रचार प्रसार और प्रचलन इतना हुआ कि इस ये अभी पिछली जो दीपावली गई है, इस पे आजमगढ़ ज़िले में चार दिन पहले दो करोड़ के दिए बिके आजमगढ़ ज़िले से। उत्तर प्रदेश में दियों की आपूर्ति नहीं हो पाई, जो जबकि कुछ लोग तो बारह महीने तीसों दिन दियों का काम करते हैं। आगरा में एक बहुत बड़ी बस्ती है जहाँ से मुझे दस हज़ार दिए मेरे मन में आया रात में कि हम सब लोग दीपावली मनाते हैं, गरीब परिवार के झुग्गी झोंपड़ी में रहने वाले, उनकी दीपावली मनती होगी कि नहीं मनती होगी। तो विचार आया मन में कि उनके लिए कुछ किया जाए। सुबह उठे और दीपावली के लिए दिए खोजे तो पूरी बस्ती में जहाँ बारह महीने तीसरे दिन दिए बनते हैं, वहाँ मात्र चार हज़ार दिए मिले। उसका परिणाम रहा माटी कला का कि दिए की आपूर्ति होना मुश्किल हो गई और हमने जो है फिर कई पूरी जगह से इकट्ठा किया, फिर प्रोग्राम बनाया सुबह से शाम तक झुग्गी झोंपड़ी में रहने वालों के घर में इक्कीस दिए, दिए की बाती, तेल और मिठाई जब हम देने गए तो आत्मसंतुष्टि हुई। वहाँ महिलाएं मिली, पुरुष अपने काम पे गए थे, महिलाएं मिली। उन्होंने कहा कि पहली बार कोई व्यक्ति दीपावली के समय पे हमसे मिलने आया है, हमारे हालचाल जानने आया है, हम लोगों के लिए मिठाई लाया है, दीपक लाया है जलाने के लिए। उसे बहुत बड़ी आत्मसंतुष्टि हुई और बहुत अच्छा लगा।
अच्छा, बाकी जैसे आपने अभी दीपों के लिए बनाया है कि माटी कला बोर्ड के वजह से दियों में एक बढ़ोतरी की गई और दियों को आपने बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित किया, उसके अलावा और क्या-क्या बदलाव रहे हैं माटी कला बोर्ड बनने के बाद में, और क्या-क्या नई चीज़ क्रिएट की गई हैं और क्या-क्या नई चीज़ें हुई हैं माटी कला बोर्ड के चलते?
देखिए, माटी कला बोर्ड के बनने के बाद आ, हमने जो है आ, दो उत्तर प्रदेश में माटी कला की प्रदर्शनी लगवाई पिछली दीपावली से पहले, और इस बार भी लगवाई, और सभी जनपदों में एक माटी कला मेला लगवाया। तो जो कृतियाँ, जो अच्छे अच्छे लोग आइटम बनाते थे, वो सारे जब मार्केट में आए, लोगों ने देखे, कल्पना नहीं की थी। आ, हमारे यहाँ जब लखनऊ में मुख्यालय में खादी भवन में एक प्रदर्शनी हमारी लगी थी, तो एक एक व्यक्ति की नौ नौ लाख की सेल हुई। उन लोगों ने कल, कभी कल्पना नहीं की थी कि हमारी सेल इतनी हो जाएगी, और आम जन को भी पता नहीं था कि इतने आइटम मिट्टी के बनते हैं। अगर आप देखेंगे तो घर में जो सजावट के आइटम जितने भी हैं, कोई भी आइटम ऐसा नहीं है जो मिट्टी का ना बनता हो।
तो खुर्जा में हमारी दो चार पांच फैक्ट्रियां हैं जो किचन का सारा आइटम मिट्टी के बर्तनों का बनता है। जयपुर में एक हमारे माटी कला से जुड़े व्यक्ति ने रिसर्च करके एक जग बनाया है। उस जग में आप पानी डालिए और पानी निकाल करके अपनी बोतल में भर करके पीजिए, बस पाँच मिनट या दस मिनट उसमें डाल लीजिए, तो उसमें आप तीन दिन बाद अलग से एनर्जी महसूस करेंगे। और एक लड़की है जयपुर में ही, उसने रिसर्च किया है तो मिट्टी के बर्तनों का उपयोग करने से, खाने से और कुपोषण नहीं होगा बच्चों में। ये बहुत बड़ी व्यवस्था और बदलाव। और अगर मिट्टी के बर्तनों में आप खाना और पीने की व्यवस्था अगर करेंगे तो हार्ट की बीमारी, कैंसर की बीमारी और ब्लड प्रेशर की बीमारी से भी बचा जा सकता है। ये भी मिट्टी में इतने गुण पाए जाते हैं। और जैसे एक आजमगढ़ में ब्लैक पोट्री का काम मुग़ल काल से था, पिछले कार्यकाल में वो कार बंद हो गया, मिट्टी नहीं मिलती थी, सुविधाएं नहीं मिलती थी, तो वो परिवार चला गया मुंबई और भेलपूरी बेचने लगा। उत्तर प्रदेश में माटी कला माननीय योगी जी ने बनाया और हमारे मुख्यमंत्री जी ने इसको पूरी ताकत दी। तो जैसे प्रचलन में आया, उस व्यक्ति को जानकारी हुई तो वापस लौट करके आ गया और उसने अपना उद्योग दोबारा शुरू किया। आज वो जो है बहुत बड़ा कारोबार चला रहा है और तीन चार उसने जो है बड़े अपनी बड़े शोरूम बना रखे हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने बहुत बड़ा प्रोत्साहन उन लोगों को किया है, माटी कला से जो लोग जुड़े हैं और उन परिवारों को आगे लाने के लिए बहुत बड़ी सरकार उनके साथ खड़ी रही है। बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है लोगों के। अब आप देखिए चौराहे पे मिट्टी के तवे हर शहर में चौराहे पे बिकने बिकते दिखाई देंगे। पहले पता ही नहीं था कि तवा भी बनता है मिट्टी का। तो इस तरह से बहुत बढ़ावा मिला है और जो माटी कला से जुड़े परिवार थे उनको एक रोजगार का बहुत बड़ा अवसर मिला है।
तो बहुत ही अच्छी बात बताई कि आपने, जैसे कि माटी के बर्तन अगर यूज़ करते हैं तो कुपोषण के शिकार होने से बच सकते हैं और कई बीमारियों से भी हम बच सकते हैं। तो उम्मीद है कि मतलब लोग जो सुन रहे होंगे हमारा ये प्रोग्राम, तो उसमें उन लोग को इस चीज़ की जानकारी मिली है। आपने बहुत अच्छी आज एक बात बताई है।
और बताया इसलिए है कि आपके माध्यम से लोग जानें और उनका उपयोग करें।
बाकी सर मैं चाहूँगी जी जी बाकी सर ये था कि अयोध्या के जो श्री राम का दीपोत्सव हुआ था, उसमें आपको एक बहुत बड़ा चैलेंज मिला था एक डिज़ाइनर दिए बनाने का, जिसकी वजह से आप काफ़ी चर्चा में भी आए थे। तो किस तरीके से डिज़ाइनर दिए थे, कितनी क्वांटिटी थी और उस प्रोजेक्ट को आपने कितने टाइम में पूरा किया था?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री के साथ एक बार हमारी चर्चा हुई तो उन्होंने माटी कला के विषय पर चर्चा की। तो हमने जो है डिज़ाइन के दिए मेरे मोबाइल में थे, मैंने उनको दिखाए कि देखिए महाराज जी, आपके जो माटी कला बोर्ड बना है उससे लोगों को प्रोत्साहन मिला है और प्रोत्साहन मिलने के बाद में देखिए इतने डिज़ाइन के दिए। बोली ये दिए मिट्टी के बनते हैं? मैंने कहा हाँ मिट्टी के बनते हैं। उन्होंने कहा कि ये दिए मिल मिल सकते हैं? मैंने कहा मिल जाएंगे। तो बोले कि ये जो है अयोध्या में जलवाइए। हमने जो है प्रयास किया, क्योंकि पहले से कोई आ, ये नहीं था कि अयोध्या में पाँच लाख दिए, सवा लाख, पाँच लाख दिए जलेंगे। तो सवा लाख दिए हमें वो मिले, कन्नौज ज़िले से मिले, कुछ कासगंज से मिले। और उनको जो है माननीय मुख्यमंत्री की इच्छा थी कि ये भूमि पूजन की जगह पे और मेन हमारे मंदिरों में वो दिए जलें, तो सवा लाख दिए पहुँचे और बाद बाकी दिए वहाँ आसपास के ज़िलों से मंगाए गए और अयोध्या से भी आपूर्ति हुई। और पहली बार लगा कि दीपोत्सव के माध्यम से अयोध्या को पूरे विश्व ने जाना। उससे पहले लोग अयोध्या में जाने से डरते थे और इस बार जो है पिछली बार और भूमि पूजन में इस बार भी एक रिकॉर्ड टूटा है, नौ लाख से ऊपर दिए इस बार दीपावली पे जले और लोगों का उत्साह वर्धन, पूरे विश्व ने अयोध्या को जाना और माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में बरसाने को पूरे विश्व ने जाना, काशी को पूरे विश्व ने जाना। तो एक ऐतिहासिक हमारे निर्णय हमारे सरकार में हुए हैं और सब हमारे जो देश में जो भगवानों के, जैसे अब भगवान कृष्ण का अवतार हुआ, भगवान राम का हुआ और बाबा विश्वनाथ की, इनको सारे विश्व ने जाना। ये एक ऐतिहासिक काम हमारे इस सरकार में हुआ है। तो माटी कला के जुड़े से जुड़े लोगों को, परिवारों को भी रोजगार मिला है, उनका उत्साह वर्धन भी हुआ है इस सरकार में और लोग अच्छे से माननीय मुख्यमंत्री को धन्यवाद ज्ञापित करते हैं।
नहीं, वाकई में ये दीपोत्सव तो एक ऐसा कार्यक्रम एक जो भी योगी जी ने शुरू किया है, वाकई में बहुत अच्छा है, क्योंकि एक तो उससे प्रोत्साहन भी मिलता है और एक बहुत ही अच्छा सा एक अच्छी सी अंदर से एक पॉजिटिव सी फीलिंग आती है, लोग वहाँ पे एंजॉय भी करते हैं और एक भारत की एक खूबसूरती और निखर के आती है। फिलहाल अब हम आपकी बात करेंगे, आगे की ओर बढ़ते हैं। आप एक पेशे से एक आयुर्वेदिक चिकित्सक भी हैं। आप पेशे से एक आयुर्वेद चिकित्सक भी हैं, तो उसमें आपने आगे
मैं मैं जो है देखिए, एक जो है हमारे एक वैद्य थे हमारे गांव में ही और नाड़ी का बहुत बड़ा ज्ञान था उन्हें, आयुर्वेद का बहुत बड़ा ज्ञान था। तो जब मुझे पता लगा कि ये बहुत बड़े बुद्धिमान हैं नाड़ी के, मैंने उनके साथ बैठना शुरू कर दिया और सीखना शुरू कर दिया। उनके साथ में बैठा और नाड़ी का ज्ञान मुझे बहुत अच्छा ज्ञान था। जो डॉक्टर हमारे विशेषज्ञ होते हैं बच्चों के, कोई भी हो, और अगर उस समय हम जो नाड़ी देखते थे तो हमें किसी भी संसाधन की और आज के आधुनिक व्यवस्थाओं की कोई ज़रूरत नहीं थी। नाड़ी देख करके ही हम रोगों की पहचान कर लेते थे। तो ये बहुत अच्छा एक अनुभव था वहाँ। बहुत सी एलोपैथिक दवाएं फेल हो जाती थी और वहाँ आयुर्वेदिक दवाएं काम करती थी। और वैसे कई प्रमाण हमारे जीवन में प्रैक्टिकल ऐसे आए कि एलोपैथिक दवाएं फेल हुई और आयुर्वेदिक दवाएं कामयाब हुई। ऐसे कई बार देखने को मिला हमें। तो नाड़ी का ज्ञान बहुत अच्छा था।
तो आप अभी भी इस तरीके से आयुर्वेदा में जो नाड़ी का ज्ञान जो बता रहे हैं वो आप अभी भी देख रहे हैं, मैं अभी भी शौक है आपको उस चीज़ का, करते हैं?
हाँ, कहीं अवसर मिलता है। वैसे तो राजनीति में, सक्रिय राजनीति में आने के बाद ये सब छूट गया है, लेकिन फिर भी अगर कहीं थोड़ा गंभीरता से ध्यान लगाकर देखेंगे तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हम अब आज भी देख लेते हैं।
बाकी आपके लिए ये भी कहा जाता है कि जो आपका जो सियासी सफ़र है वो काफ़ी संघर्षों से भरा रहा है। क्या उन कौन से संघर्ष रहे हैं, क्या संघर्ष रहे हैं आपके सियासी सफ़र के दौरान?
देखिए, बहुत बड़ा संघर्ष तो जीवन हमारा रहा है राजनीतिक, क्योंकि कोई भी राजनीतिक बैकग्राउंड हमारा नहीं था और एक जीरो से शुरू करके एक सामान्य परिवार से निकले और सामाजिक संगठनों में काम करते करते जैसे जैसे तो संसाधनों की कमी थी और उसी अभाव में अपने शारीरिक परिस्थितियों को झेलते हुए, क्योंकि संसाधनों की कमी थी तो वो सारी परिस्थिति शरीर पे ही झेली, शारीरिक परिस्थितियों को झेलते हुए और धीरे धीरे चलते चले गए, क्योंकि सेवा का भाव मन में से निकल नहीं रहा था। और ये हमने एक अनुभव प्रैक्टिकल किया इस कोरोना काल में कि बहुत से लोग पैसे के पीछे दौड़ते हैं, लेकिन हमने जो अनुभव किया इस कोरोना काल में पैसा काम नहीं आया, इस कोरोना काल में रिश्ते काम नहीं आए, और काम आई तो एक चीज़ काम आई, आपके माध्यम से आम जन को बताना चाहूँगा मैं कि इंसानियत काम आई। जिस व्यक्ति के हृदय में इंसानियत थी वो व्यक्ति, जो व्यक्ति परेशान थे उनके साथ खड़ा हुआ और व्यवस्थाओं की, उन्होंने व्यवस्थाओं की आपूर्ति कराई, तो इंसानियत काम आई। और ये बचपन में इंसानियत का भाव लेकर के मैं मन में चल रहा था, तो सभी परिस्थितियों को झेलते हुए धीरे धीरे आगे बढ़े और आज मंत्री के रूप में आपके सामने बैठे हैं।
सर, आपने आपने अपने करीब तकरीबन शायद 20 साल आपने सफ़र तय किया है, राजनीतिक सफ़र जो भी आपका रहा है 20 साल, उसमें ये कहा जाता है कि लेकिन आपने आज तक कोई भी चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन फिर भी आपको आज एक राजमंत्री का दर्जा दिया गया है, तो उसके लिए आप क्या कहेंगे?
देखिए, हाँ, चुनाव कोई नहीं लड़ा। हमने एक आ, मन में एक बार आया था कि गांव में प्रधानी का चुनाव लड़ें, लेकिन फिर ये कि नहीं, चुनाव नहीं लड़ना है, चुनाव लड़ाना है। तो हमने लोगों को चुनाव लड़ाए और दस साल हमने जो है, तीस साल का अनुभव है संगठन का हमें। दस साल हमने, दस साल से ज़्यादा समय हमने, बारह तेरह साल हमने जो है उसमें सामाजिक संगठन में दिया। बीस साल हमें राजनीतिक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में। अभी भी हम जो है दो हज़ार तेरह में हमें जो है चुनाव प्रबंधन में बूथ प्रबंधन के लिए लगाया गया था। दो हज़ार तेरह से दो हज़ार सत्रह के चुनाव से पहले तक बूथ प्रबंधन का काम हमने देखा पूरे उत्तर प्रदेश का। तो संगठन का बहुत बड़ा एक अनुभव है और पार्टी ने हमें उसी के देखते हुए हमें हिमाचल चुनाव में भेजा, हमें हरियाणा के दोनों चुनाव में भेजा, हमें दिल्ली के चुनाव में भेजा, हमें गुजरात के चुनाव में भेजा। कई राज्यों में पार्टी ने हमें चुनाव में भेजा है और जहाँ जहाँ हमें भेजा है, जहाँ हम लगाए गए, कई जगह हमें बड़ी कठिन परिस्थितियों में भेजा गया। हिमाचल में लाहौल स्पीति जिला दे दिया, जहाँ ज़ीरो माइनस तीन में रहे हम एक दिन, माइनस दो में, ज़ीरो में तो हमें हमेशा रहते थे। वहाँ बिहार के लोग लगे थे, वो छोड़ के चले गए। युवा मोर्चा के दिल्ली के लोग लगे थे, वो छोड़ के चले गए। लेकिन हम लोग रहे वहाँ और हमारी पार्टी का व्यक्ति जीता और मिनिस्टर कैबिनेट में मंत्री है आज। हरियाणा में कई हमारे मंत्री, कैबिनेट मंत्री हैं जिन विधानसभा में हमने काम किया। हालांकि हमें हरियाणा प्रदेश पूरा दिया गया था उस समय, पहले चुनाव में सत्तर विधानसभा थी, उसके बाद में विधानसभाएं कुछ बड़ी हैं, तो वहाँ क्षेत्रफल छोटा है पर विधानसभाओं का। चुनाव का बहुत बड़ा अनुभव है संगठन के। हम उत्तर प्रदेश में पूरा उत्तर प्रदेश का कोई जिला ऐसा नहीं है जिसमें मेरा दस बार, बारह बार, पंद्रह बार, आठ बार जाना न हुआ हो। ये बहुत बड़ा एक मेरे साथ एक पॉजिटिव एनर्जी देता है। और कार्यकर्ता के साथ मेरा लगाव, कार्यकर्ताओं के साथ मिलना जुलना, कार्यकर्ताओं का स्नेह, कार्यकर्ताओं का प्यार मेरे साथ रहता है। और उसी के और जो महापुरुष हैं, पूर्वज हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, उनका आशीर्वाद मेरे साथ रहता है और कार्यकर्ताओं का प्यार हमेशा साथ रहता है। ऐसी मंजिल आगे चलती चली गई।
जी, आपको वैसे राज्य मंत्री बनाने के पीछे एक ये भी कहा जाता है कि जो आने वाला जो 2022 विधानसभा चुनाव है उसको पिछड़े वर्ग को साधने की कवायद के रूप में देखा जाता है कि क्योंकि आपका हमेशा जुड़ाव रहा है, आपका काफ़ी लगाव रहा है और आपका एक जिस तरीके से आपने बताया अभी कि कई कार्य क्षेत्र में आपने कई कार्य किया है, लोगों के बीच आपका रुझान ज़्यादा रहा है, तो उसको देखा जा रहा है कि 2022 में अगर आप, आप, आपको राजमंत्री जो बनाया गया तो 2022 में कहीं ना कहीं उससे बीजेपी को फायदा होगा।
देखिए, सभी राजनीतिक दल चुनाव भी चुनाव में सभी चाहते हैं कि हम सरकार में आएँ और सत्ता में रहें। भारतीय जनता पार्टी में मैं पहले ही ये मिनिस्टर नहीं है, और भी हमारे तमाम हमारे पिछड़े वर्ग के नेता हैं और हमारे एससी वर्ग के हमारे तमाम मिनिस्टर हैं। ऐसा नहीं है कि चुनाव की दृष्टि से हमें बनाया गया है, क्योंकि हम विधायक नहीं थे, हम एमएलसी नहीं थे। जब सीट एमएलसी की खाली हुई तो पार्टी ने हमें एमएलसी बनाया। उसके बाद जब विस्तार हुआ, एमएलसी बनने के बाद विस्तार हुआ तो विस्तार में मंत्री बना दिया। ऐसा नहीं है कि चुनाव की दृष्टि से ही बनाया गया है। उस समय विधायक नहीं थे, हम एमएलसी भी नहीं थे। अब एमएलसी की सीट खाली हुई तो पार्टी ने एमएलसी बना दिया। अगर पहले खाली होती तो हो सकता पार्टी पहले बना देती। तो इसमें ये नहीं है कि चुनावी दृष्टि से लगाया गया है, पार्टी ने एक कार्यकर्ता को प्रमोट किया है, एक कार्यकर्ता को आगे बढ़ाया है। और भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जहां बूथ का अध्यक्ष भी प्रदेश का अध्यक्ष बन सकता है, राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकता है। आप आप सपा में लीजिए, प्रदेश का राष्ट्रीय अध्यक्ष उनके परिवार का व्यक्ति बनेगा। बसपा को आप देख लीजिए, बहन जी दूसरे दर्जे का भी किसी को दायित्व नहीं दे रही। ऐसी कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष बनेगा तो कांग्रेस का उन्हीं के परिवार का ही बनेगा। आज तक जो है राहुल गांधी के जाने के बाद कोई दूसरा बन नहीं पा रहा, क्योंकि वो निर्णय को एक सामंजस्य बिठा रहे हैं कि राहुल गांधी को ही सब सभी लोग प्रमोट कर दें। तो यही पार्टी एक ऐसी है, यहाँ गरीब सामान्य परिवार का व्यक्ति भी बहुत पिछड़े और बहुत सामान्य घर से निकल कर के व्यक्ति हमारे पंडित दीनदयाल उपाध्याय, डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी का एक बहुत बड़ी विचारधारा थी कि अंतिम पायदान के व्यक्ति को आगे लाया जाए। अंतिम पायदान के व्यक्ति भी अगर गरीबी रेखा में देखा जाए, अंतिम से अंतिम व्यक्ति यहाँ भाजपा में कुछ भी हो सकता है। हमने कभी कल्पना नहीं की थी कि हम मिनिस्टर बनेंगे, कभी हमने कल्पना नहीं की थी कि हम विधायक बनेंगे, लेकिन पार्टी ने विधायक बनाया, मिनिस्टर बनाया, बोर्ड का दर्जा राज्य मंत्री चेयरमैन बनाया, हमारे एक भोजी समाज के व्यक्ति को एमएलसी बनाया अभी पार्टी ने। तो ऐसा नहीं, यहाँ यही पार्टी एक ऐसी है कि यहाँ सामान्य कार्यकर्ता जिसके पास संसाधन की कोई व्यवस्था नहीं है, पैसे का भी अभाव उसके पास है, वो व्यक्ति यहाँ अगर संगठन के लिए निष्ठापूर्वक काम करेगा तो यहाँ कुछ भी बन सकता है, मंत्री बन सकता है, विधायक बन सकता है, राज्य मंत्री। मेरे साथ के कई लोग राज्यसभा चले गए। तो बनाया पार्टी ने, निष्ठा है, काम किया है पार्टी के लिए, तो पार्टी ने बनाया है। तो यही एक पार्टी है जहाँ संसाधनों के बिना भी पार्टी का निष्ठापूर्वक काम करने के बाद में, अब हमारे मनोहर लाल खट्टर जब पहले हम चुनाव में गए थे तो हमने सपने में भी नहीं सोचा था कि वो मुख्यमंत्री बनेंगे। तमाम बड़े-बड़े नेता थे वहाँ, कैसे कि जो मुख्यमंत्री की दौड़ में थे, लेकिन खट्टर जी मुख्यमंत्री बन गए। तो यहाँ भाजपा में कोई बेबी रानी मौर्य आगरा की आ, मेयर रही, चुनाव लड़ी 2012 में, विधानसभा का नहीं जीत पाई और पार्टी ने उनको राज्यपाल बना दिया। तो यही एक पार्टी है कि सामान्य कार्यकर्ता भी मुख्यमंत्री बन सकता है, प्रधानमंत्री बन सकता है, राज्यपाल बन सकता है, कैबिनेट मंत्री बन सकता है, राज्यसभा जा सकता है, विधान परिषद जा सकता है, कुछ भी हो सकता है। ये एक ऐसा दल है, बस निष्ठा पार्टी के प्रति समर्पित होनी चाहिए और निश्चित रूप से कार्यकर्ता आगे बढ़ सकता है बिना संसाधनों के भी।
तो अब जिस तरीके से योगी जी ने आपको एक अहम पद दिया है, एक अहम जिम्मेदारी दी है आपको एक राज्य मंत्री और औद्योगिक विकास क्षेत्र का मंत्री बना के, तो आप उनकी कैसी, उनकी जो अपेक्षाएं हैं आपसे, उसमें आपकी क्या कार्य योजना रहेगी जिसकी वजह से आप उनकी उम्मीदों पर खरा उतर पाएं?
देखिए, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी की इच्छा है और स्वरोजगार को आगे बढ़ाना, और वो चाहते हैं कि हमारे नौजवान बच्चे हैं उनको रोज़गार मिले और प्रदेश में ही मिले। तो जैसे हमारा Bundelkhand expressway, Purvanchal expressway, Ganga expressway की हमारी शुरुआत होने जा रही है, तो यहाँ जो है हमारे तमाम उद्यमी ये रोड के किनारे हमने जो है प्रोग्राम बनाया, लघु उद्योग, छोटे और मझोले उद्यम, हम योजना है हमारी उनको प्रोत्साहन करने की, और उसमें जो है हमारे उत्तर प्रदेश के नौजवानों को उसमें रोज़गार मिले। अब जैसे आप देखेंगे डिफेंस कॉरिडोर एक अलीगढ़ में बहुत बड़ा, और, और वहाँ जो है झांसी में, तो उससे बहुत बड़ा रोज़गार एक जो है के अवसर हमारे माननीय मुख्यमंत्री की इच्छानुसार एक नौजवानों को रोज़गार की संभावनाएँ बहुत बढ़ी हैं। अब आप कल्पना करिए कि जहाँ डिफेंस कॉरिडोर बनेगा, एक मान के चलिए वहाँ को जो क्षेत्र है पूरा उसको तो विकास होगा ही साथ साथ उस क्षेत्र के आसपास के लोगों का भी स्वरोजगार बढ़ेगा। चाहे वो हमारा अपने व्यापार के क्षेत्र से हो, चाहे हमारे वो किसान हों, उनकी भी ज़मीन की कीमत बढ़ेगी, चाहे चाहे हमारे नौजवान हो, बेरोजगार हों, उनको रोज़गार के अवसर, एक बहुत बड़े अवसर देने जा रहे हैं हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी। तो ये हमारी योजना रहेगी। अब समय हमारे पास थोड़ा कम है, चुनाव में हम लोग जाने वाले हैं, लेकिन फिर भी हम जितना हो सकता है अपने उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने के लिए हमारी जितनी उसमें सहभागिता हो सकती है माननीय मुख्यमंत्री के लिए उतना सहयोग हम लोग करेंगे।
जी, बाकी सर जैसे 2022 का विधानसभा चुनाव एकदम बस सर पे हमारे <laughs> मंडरा रहा है, उसको आप किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि जितने भी विपक्षी पार्टियाँ हैं उन्होंने तर्क और वितर्क और पता नहीं क्या-क्या उन लोगों ने बहुत सारे चीज़ें उन्होंने एकदम से खड़ी कर दी हैं सरकार के सामने। तो क्या आपको लगता है उसके चलते भी आपके सरकार इस बार अपनी फिर से एक बार अपना परचम लहरा पाएगी?
देखिए, हमारे केंद्र सरकार की माननीय मोदी जी के नेतृत्व में जो केंद्र में सरकार चल रही है सात साल से और प्रदेश में लगभग पाँच साल पूरे होने जा रहे हैं हमारी सरकार को, जो एक बिना भ्रष्टाचार के और सीधा आम जन को जो जितना लाभ दिया है, सर, केंद्र सरकार की योजना हो चाहे हमारे प्रदेश सरकार की योजना हो, सीधा लाभ उसको लाभार्थी को हो रहा है, बीच में उसमें कहीं कोई बिचौलिया नहीं है। ये बहुत बड़ा परिवर्तन हमारे इस सरकार में हुआ है। और आम जन की अगर हम बात करें तो आम जन हमारे केंद्र की सरकार और प्रदेश की सरकार से प्रभावित है। अगर चर्चा करें, क्योंकि हमारा नीचे से धरातल से हमारा जुड़ाव है, रोज़ाना हमसे कम से कम 100-200 लोग जो है ग्रामीण अंचलों से पूरे उत्तर प्रदेश से आकर के लोग मिलते हैं। आज भी सुबह हम जब जगे थे तो चार जिले के लोग हमें हमारे आवास पे बैठे मिले। तो पूरे उत्तर प्रदेश के लोग चाहते हैं कि फिर से भाजपा की सरकार बने और जो विकास की गति है वो और तेज़ी से आगे बढ़े। तो आम जन और दूसरा उसके साथ साथ प्लस हमारा हमारा संगठन बहुत बड़ा मजबूत है। हम बूथ स्तर पे बहुत मजबूत हैं और कोई भी दल कहीं दिख नहीं रहा। कल्पना करिए कि कोरोना काल में आप थोड़ा जाइए पीछे तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, राष्ट्रीय स्वयंसेवक का स्वयंसेवक और समाज सेवी उन लोगों की सेवा में लगे थे जो लोग उस कोरोना काल से प्रभावित थे। उस समय सारे विपक्षी घर में बैठ के ट्वीट कर रहे थे, उस समय हम लोग सेवा के भाव में लगे थे।
तो ये प्रदेश की जनता जान रही है। अब हमारे कोटा में हमारे विद्यार्थी फंसे थे, माननीय हमारे मुख्यमंत्री ने बसें लगाकर उनको घर तक पहुंचाया। दिल्ली से जब दिल्ली की सरकार ने सबको बाहर के राज्यों के लोगों को जब भगाया तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री ने नोएडा पे बसें लगा करके उनको गंतव्य स्थान तक उनके घर तक पहुंचाया। नेपाल के बिहार के बॉर्डर तक हमारी सरकार ने व्यवस्था की। प्रयागराज में हमारे जो कोचिंग करने वाले बच्चे थे उनको पहुंचाने का काम किया सरकार ने। राशन हमारी केंद्र की सरकार पीछे और हमारे उत्तर प्रदेश की सरकार दोनों मिलकर के कोरोना से प्रभावित लोगों को घर तक निःशुल्क पहुँचा रही है। आज भी हमारी सरकार ने फैसला किया है कि मार्च तक हम निःशुल्क राशन देंगे। तो हमारी इस सरकार में कोई भी व्यक्ति कोरोना के प्रभाव में भी भूखा नहीं सोया, ये हमारी सरकार ने व्यवस्था की और हम सभी लोग उस व्यवस्था में सहभागी रहे और उन व्यवस्थाओं को पहुँचाने में जहाँ कहीं कैसी भी की कोई किसी की आवश्यकता है तो सब पूरा संगठन लगा। हम लोग हम लोगों ने कहीं भी कोई व्यक्ति असहाय महसूस नहीं होने दिया। भाजपा का कार्यकर्ता और सरकार का सरकार उनके साथ खड़ी रही। ये, ये एक जनता जान रही है। जब उस समय पे विपक्षी दल घर में बैठे बैठे ट्वीट कर रहे थे।
पर जनता अभी महँगाई, रोज बेरोजगारी और सुरक्षा को लेकर कई सवाल उठा रही है कि सुरक्षित नहीं है इस सरकार में, और महँगाई को लेकर तमाम बातें कही जा रही हैं और शिक्षा शिक्षक भर्ती घोटाला को लेकर भी कि साल भर हो गया अभी तक वो सॉर्ट नहीं हुआ, तो वो भी कई उसको बहुत ज़्यादा हवा दी जा रही है और विपक्षी पार्टी भी इसमें लगातार लगी हुई है। तो उसके बाद भी उसमें आप क्या कहेंगे, मतलब किस तरीके से?
देखिए, विपक्ष के पास में कुछ बचा नहीं है, इसीलिए विपक्ष जो है खोजता है कि कहीं ना कहीं कुछ खोजा जाए, कुछ खोजा जाए। हमारे इस सरकार में विकास, इतना विकास हुआ है कि हमने अपने बचपन से लेकर आज तक कभी भी इतना विकास हमने कभी नहीं देखा। आम जनमानस इस विषय को समझ रहा है। डिफेंस कॉरिडोर ला करके और ये पूर्वांचल एक्सप्रेस वे, बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे ला करके वहाँ उद्योगों को लगाना, उससे रोजगार के अवसर, लाखों बेरोजगारों को अवसर के अवसर मिलने जा रहे हैं। ये भी सब हमारे प्रदेश के नौजवान जान रहे हैं। तो ये संभावनाएँ भी उनकी खत्म हो रही हैं। प्रदेश सरकार हमारी अब हमारी केंद्र की सरकार शिक्षा की नीति लेके आई है नई, बहुत सी चीज़ अब अब आप पुराने आप देखिए तो हमारी देश की संस्कृति के विषय में बच्चे लोग जानते ही नहीं थे। हमारी सरकार आने के बाद में देश की संस्कृति, अयोध्या को सब पूरे विश्व ने जाना, हमारे मथुरा वृंदावन और को विश्व ने जाना, हमारे काशी के बाबा विश्वनाथ को पूरे पूरे विश्व ने जाना। तो हम साथ साथ देश की संस्कृति को बचाने का काम भी कर रहे हैं साथ साथ।
पिछली सरकारों में देश की संस्कृति को ख़त्म किया गया। हम देश की संस्कृति को भारत के नहीं विश्व के सामने लाना चाहते हैं कि हमारा प्रदेश, हमारा देश ऐसा है, हमारे ऐसे ऐसे महापुरुष हमारे यहाँ हुए हैं और उन महापुरुष के बताए हुए रास्ते पे पूरा विश्व चले, आगे बढ़े।
पर इस पे विरोधी पार्टी हमेशा ये कहती है कि जो मौजूदा सरकार है वो सिर्फ शिलान्यास पे शिलान्यास कर रही है, चीज़ों का नाम बदल के अपना ठप्पा लगा रही है। इस पे आप क्या कहेंगे?
<laughs> देखिए, अब ये बुंदेलखंड एक्सप्रेस पे बन के तैयार होने जा रहा है। क्या ये अखिलेश की सरकार में बना था? हमारी सरकार में शुरू हुआ, हमारी सरकार में बनने जा रहा है। पूर्वांचल एक्सप्रेस वे हमारी सरकार में बना और उसका शिलान्यास भी हुआ था और उसका उद्घाटन भी हो गया। गंगा एक्सप्रेस वे की पचानवे, चौरानवे, पचानवे परसेंट ज़मीन हमने एक्वायर कर ली है, केवल उस पर अब काम करना शुरू बाकी रह गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि तीनों गंगा एक्सप्रेस वे हो, यमुना एक्सप्रेस, ये गंगा एक्सप्रेस वे, हमारा बुंदेलखंड से पूर्वांचल एक्सप्रेस वे, कहीं आपने कोई विवाद नहीं देखा होगा किसानों का। और पिछली बसपा सरकार, सपा सरकार के हम बताएं, हमारे आगरा में डेढ़ सौ किसान आज भी उनके, उनके जो है जो भूमि अधिग्रहण की गई थी तो उनको ज़बरदस्ती अधिग्रहण किया गया था, उनके परिवार पर मुकदमा लिखा गया कि ज़बरदस्ती आप ज़मीन लिखो, प्रताड़ित करके लिखा गया था। डेढ़ सौ किसान आज भी पीड़ित हैं। तो ये हमने नहीं किया, हमने किसानों की इच्छा से ज़मीन ली है और ये हुए ना हमारी सरकार में। अब क्या है कि इनको विकास का अगर देखा जाए तो गंगा एक्सप्रेस में सबसे बड़ा एक्सप्रेस बनना है, बुंदेलखंड सबसे बड़ा एक्सप्रेस बनना है। और हमारे जो है अगर हम जाएं गरीब परिवारों के लिए तो जहां बिजली की अगर व्यवस्था हम बात करें तो सैफई में बिजली चौबीस घंटे रहती थी, इटावा में बिजली चौबीस घंटे रहती थी। अब हमारे उत्तर प्रदेश में बिजली की कहीं किल्लत, कहीं समस्या दिखाई नहीं दे रही और लोग बिजली से खुश हैं। तो ये व्यवस्थाएं हम सब लोग दे रहे हैं। ये सरकार आम जन की मूलभूत समस्याएं क्या हैं उन पे विचार करके हम लोग काम कर रहे हैं। पहली सरकारें, सपा बसपा की सरकार है, उनके व्यक्तिगत लाभ हमारे क्या हैं, हमारे परिवार विकसित कैसे हो, वो देख करके चलते थे। और हमारे भारतीय जनता पार्टी का, केंद्र की सरकार का, मोदी जी की सरकार का, उत्तर प्रदेश की सरकार का, पूरा हमारा उत्तर प्रदेश माननीय योगी जी की सरकार जो कर रही है, तो पूरे उत्तर प्रदेश के आम जन को सोच करके आम जन का विकास कैसे हो, इस इस योजना से नीति बनाती है। केंद्र की सरकार हमारी पूरे भारत की आम जन को ध्यान में रख करके नीति बनाती है।
तो हम सब पूरे, पूरा परिवार हमारा, पूरा उत्तर प्रदेश, पूरा भारत हमारा परिवार है, उसको साथ लेकर के उसमें वो विचारधारा मन में लेकर के हमारी सारी नीतियाँ बनती हैं।
आखिर में चाहेंगे सर हम आ, आप हमारे प्राइम टीवी के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
ये कि आपके माध्यम से एक तो आ, मेरा आम जन के लिए एक संदेश है कि क्योंकि मैं माटी कला से जुड़ा हूँ, वो माटी कला के बर्तनों का उपयोग करें और बहुत सी बीमारियाँ उससे दूर होती हैं। और प्राइम टीवी जिस तरह से प्रमुख जो लोग हमारे हैं उनका एक जीवन परिचय जो आम जनता तक पहुंचा रहे हैं, उससे एक नौजवान पीढ़ी को एक रास्ता मिलता है, एक जो है प्रोत्साहन मिलता है। मैं आपके माध्यम से आपका धन्यवाद करूंगा कि लोगों को एक संघर्ष करने की और एक लालसा मन में जागती है और वो सुनते हैं, समझते हैं कि किस तरह से जीवन कहाँ से कहाँ हमें जाना है। एक रास्ता हमने अगर मन में सोचा है तो उस रास्ते पे हम कैसे चले जाएं। जीवन के संघर्ष जब सामने आते हैं तो कुछ न कुछ प्रोत्साहन और प्रेरणा मिलती है। इस इस विषय के लिए मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे शो में समय देने के लिए।
धन्यवाद।
आज के प्राइम टीवी के शो शख्सियत में हमने बात की औद्योगिक विकास राज्य मंत्री Dharmveer Prajapati जी से, जिन्होंने अपनी जर्नी के बारे में हमें काफ़ी कुछ जानकारी दी है। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नई शख्सियत के साथ में। तब तक आप देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।